नमस्कार दोस्तों, vle society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप एक आम नागरिक हैं या फिर एक जनसेवा केंद्र संचालक हैं और आपके पास में आपका आधार नंबर है लेकिन उस आधार नंबर के ऊपर कोई भी मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, जिसके माध्यम से आप जो है उस आधार कार्ड को डाउनलोड नहीं कर पा रहे हो या आपका खो गया है, ख़राब हो गया, उसको दोबारा से निकालना चाहते हो, लेकिन जब भी वहाँ पे लॉगिन करने के लिए जाते हो तो आपको सिंपली से आधार नंबर मांग के आपको सेंड ओटीपी का ऑप्शन आता है, लॉगिन करके उसके बाद ही आप अपना ई आधार डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, आज की डेट में। लेकिन दोस्तों, ऐसे लोग जो गांव घर से लोग आते हैं जिन्होंने आधार कार्ड कैंप में बनवाए थे, नहीं पता उनको कौन सा उनके मोबाइल नंबर लगा हुआ है आधार में और उनका आधार खो गया है या उन्होंने कुछ चेंजेस करवाए थे, उसके बाद से उनको जो है अपना आधार कार्ड डाउनलोड करवाना है लेटेस्ट वाला, लेकिन वो जो है उनका मोबाइल नंबर सही ना होने के कारण या रिचार्ज ना होने के कारण कहीं और अलॉट हो गया नंबर उनके पास नहीं है, जिसके कारण उनका आधार कार्ड डाउनलोड नहीं हो पाता है, ठीक है। तो ऐसे में बहुत सारे वीएलई भाई उनको जो है सजेस्ट करते हैं कि वो नज़दीकी आधार सेंटर पर जाएँ, वहाँ पर अपना फिंगरप्रिंट वगैरह लगवा के आधार कार्ड डाउनलोड करवाएँ या इस तरीके से प्रिंट करवाएँ, जहाँ पे भी बहुत सारी लंबी लाइंस होती हैं और कई जगह पे जो है ऑपरेटर्स को कहीं एक हिसाब से जानकारी नहीं होती या वो करना नहीं चाहते हैं, जिसके कारण वो लोग गोल गोल ऐसे घूमते रहते हैं या कहीं पे जाके बहुत ज़्यादा पैसे चार्ज कर लेता है कोई ना कोई उनको आधार कार्ड किसी तरीके से निकाल के देने के लिए, ठीक है। तो ऐसे में दोस्तों, अगर आप एक CSC vle हो तो आपको यहाँ पे एक सर्विस मिलती है आधार यूआईडी पोर्टल पर, जिसके बारे में आई होप आप सभी वीएलई भाई जानते होंगे, या अगर आपको नहीं पता तो यहाँ पे आपको बता दें कि मैंने डायरेक्ट वीडियो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दिया है आधार पीवीसी कार्ड वेबसाइट का, जहाँ से जाके अगर किसी भी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर नहीं लगा हुआ है या उसका आधार नंबर भी नहीं आपके पास इनरोलमेंट आईडी है, उसका आधार नंबर आपको नहीं पता है और आपके पास में वो मोबाइल भी नहीं है जिससे आप उसका जो है गेट कर पाओ, तो आपको सिंपली से यहाँ पे वो आधार नंबर या इनरोलमेंट आईडी डाल के यहाँ पे जो है आपको कैप्चा पे सबमिट करना होता है। और ये कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पे देखो आपको एक ऑप्शन दिया रहता है टिक करने का, my mobile number is not registered, ठीक है। तो अगर आपका पास कोई आधार कार्ड है जिसका नंबर नहीं लगा हुआ है तो सिंपली से इसको आपको टिक कर देना है। और यहाँ पे जो नॉट रजिस्टर्ड वाला आप नंबर डाल रहे हैं वो उनके किसी परिवार का या उनका कोई नंबर है वो आप यहाँ पे डालें, सजेस्ट करें। और उसके बाद यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी क्लिक कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपके मोबाइल पे जो ओटीपी आएगा वो आपको डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे देखो टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के लिए बोलेगा, सिंपली से इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे देखो आपका जो आधार प्रिंट के लिए जो टर्म एंड कंडीशंस हैं वो लिख के आएंगी, तो इसको रीड करके क्लोज पे क्लिक कर लेना है। और इतना करते ही देखो यहाँ पे ये टिक लग के आ जाएगा और यहाँ पे आपको सिंपली से सबमिट कर देना है। और जैसे यहाँ सबमिट करोगे तो यहाँ पे देखो लिख के आ रहा है due to privacy reason demographic data for the Aadhaar number can not be disclose, यानी कि क्योंकि ये नंबर लिंक नहीं है इसकी वजह से उसमें क्या नाम लिखा हुआ है, क्या पता लिखा हुआ है, वो सारा डाटा आपको नहीं दिखेगा। हालांकि लेटेस्ट जो भी नाम पता उस पर होगा वो आपको जो कार्ड आएगा उस पर आपको लिख के आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है, अगर नंबर नहीं लिंक है उस पर केस में भी कर सकते हो, और अगर आपका नंबर लिंक है तो वहाँ पे जो नॉट रजिस्टर्ड वाला था उसको टिक नहीं करना है, ऐसे आप इसको भी ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे टिक करके आपको मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है।
और पेमेंट होते ही आपका जो ये रसीद है वो सक्सेसफुल हो जाएगा, जहाँ पे आपको ये अगेन से कैप्चा कोड डाल के ये रिसीप्ट आपको डाउनलोड करके रख लेना है, क्योंकि इन केस अगर ये कार्ड नहीं आता है या फिर आपको इसका स्टेटस देखना हुआ तो स्टेटस देखने के लिए भी आपको इस रिसीप्ट की या इस ट्रैकिंग नंबर की ज़रूरत पड़ने वाली है, सर्विस रिक्वेस्ट नंबर यानी कि एस आर एन की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो ये आप इसको प्रिंट आउट भी कस्टमर को दे सकते हो। तो आशा करता हूँ ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। और इसके बाद आपके घर पे जो भी रजिस्टर्ड पता रहेगा क्लाइंट का, उसके पते पर जो है इस तरीके का एक पीवीसी कार्ड यानी कि प्लास्टिक कार्ड जो हाई सिक्योरिटी कार्ड रहेगा वो आ जाएगा, जिसपे उनका जो है कुछ इस तरीके से जो लेटेस्ट सिक्योरिटी फीचर्स हैं वो इसमें दिए रहेंगे। और ये पचास रुपये इसकी जो फीस आपने कटाई है उसी के भीतर आएंगे स्पीड पोस्ट के माध्यम से, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से जिन लोगों का आपका आधार e aadhaar download नहीं हो पा रहा है, उस तरीके से आप उनको जो है Aadhar Card Print की रिक्वेस्ट डाल के उनके घर पे हफ्ते दस दिन के भीतर Aadhar Card उनका पहुंचवा सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं। आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करने के साथ सभी दोस्तों जरूर पहुंचाएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।